हाई फ्रेंस मैं फईयास फ्रेंस आज का वीडियो निसान ट्रेनों पे बनाने जा रहा हूँ ट्रेनों और डस्टर रिनॉल्ड का इंजन एक ही है तो इसमें प्रॉलम यह आ रहा है कि जैसे हम 3000 या 4000 आर्पियम पे लेकर के जाते हैं गाड़ी को तो यह आर्पियम वैसे ही 3000 पे आकर के रुका रहेगा तो मैंने सुचा कि इस पे वीडियो में शूट कर लेता हूँ और इस पे इटूब पे वीडियो डालता हूँ क्योंकि यह किसी के साथ ऐसा हो सकता है और इसका प्रॉलम बहुत ही ज्यादा बहुत बड़ा प्रॉलम नह चला गया और मैंने देखिए आप फेर हटाल यह एक्ष़ लेटर से और यह देखिए इस ट्रेटर इसी आर्पियम जो है यही परुका हुआ है यह देखिए और यह आर्पियम कैसे होगा खतम यह देखिए जैसे मैंने AC off किया यह देखिए और प्रॉलम किर गया तो पहले पर आपकर हमें खुल करके ले चलते हैं मचिन पर पर एंजेक्टर रिपेयर करा करके पिर इंजेक्टर हम इसको टाइट करते हैं अंब करते हैं देलफे का इंजेको लगा हुआ Local advance वो चैनल हैक हो गया एक इंजेक्टर पे अलग से में वीडियो दे दूँगा क्योंकि फिर बहुत लंबा इंजेक्टर जब रिपेरिंग होता है तो लंबा वीडियो हो जाता है कम से कम कुछ नहीं तो 15 मिनट का वीडियो इसमें एक एक चीज़ समझाना पड़ता है कि क्या में होता है क्या कैसे कोडिंग होती है क्या इसका काम होता है कितनी फाइरिंग होनी चाहिए कितना रिटर्निंग होना चाहिए कितना प्रेशर आगे पिश्टन पर आना चाहिए उसमें मैं एक अलग से वीडियो बना करें दे दूँगा और यह इंजेक्टर रिपेर करा करक करने के बाद मैं देखता हूँ कि प्रॉलम सट आउट होता है यह नहीं अब देखिए गाड़ी के पास आ गया हूँ और गाड़ी स्टार्ट करिया और इस्टार्ट करने के बाद आर्पियम लेते हैं जो पहले हम लोग अब ऐसा नहीं है इंजेक्टर टाइट हो गया चारों और इस गाड़ी के हमने टेस्ट ट्राइब भी ले लिया है कम से कम इसका हम लोग 60-70 किलोमेटर चला करके अभी आ रहे हैं और देखिए अभी भी ऐसी आउन है तो इसका प्रावलम सोट आउट हो गया की वीडियो अच्छा लग हो जिसे लाइक कर दिज़े शेयर कर दिजिए अगर मेरे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिज़े सब्सक्राइब बटन कब के बतन बागल में जुब्रेड नोटिक किसने उसको जरूब प्रेस करतीजिए जाकि जो भी में वीडियो डालूंगा आपको नोटिकिकिकिकिसन मिल जाए मिलता है नेक्स वीडियो में धन्यवाद